Hello friends, welcome back to our YouTube channel Study Band. So guys, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोगों की तैयारी अच्छे से चल रही होगी। आप सब लोग अपने हेल्थ का भी ध्यान रखें और साथ ही साथ अपनी फैमिली के भी हेल्थ का ध्यान रखें। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि देश भर में काफ़ी सारी स्टेट्स और यूटी के अंदर क्या लॉकडाउन लगा हुआ है, तो हमारी जम्मू एंड कश्मीर यूटी के अंदर भी लॉकडाउन लगा हुआ है। तो आप सब लोग हो सके तो घर से बाहर ना निकलें और जितना हो सके अब आपके पास टाइम है, आप अपने एग्ज़ाम्स को दीजिए, अपनी स्टडीज़ को दीजिए और अच्छे से मेहनत करिए। एज अ स्टूडेंट आपके पास ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ठीक है गाइस, क्योंकि एग्ज़ाम्स अब कब होंगे we are not sure about it, but जैसे कि नोटिफिकेशन में बताया गया है कि जून मंथ में ये एग्ज़ाम कंडक्ट करा दिए जाएंगे JKSSB के द्वारा, तो हम यही एक टारगेट रख रहे हैं कि जून में हमारे एग्ज़ाम्स कंडक्ट हो जाएंगे, तो उसी को लेके हम अपनी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं। और guys, I would like to thank you all of you for your kind support, love जो आपने हमारे चैनल को दिया है, जिसकी वजह से आज हम 500 प्लस सब्सक्राइबर हमारे चैनल पे हो चुके हैं। ये सब गाइज आप ही की वजह से हुआ है, आप लोगों के प्यार की वजह से, आप लोगों के सपोर्ट की वजह से हुआ है। इसी तरह आप प्यार देते रहें हमारे चैनल को। गाइज आप लोगों की वजह से ही हमें ये मोटिवेशन मिलती है वीडियो बनाने के लिए। इसी तरह हम आपके लिए काम करेंगे, अच्छी अच्छी वीडियोस लाएंगे ताकि इससे आपके एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करें। So guys, today we are going to start with a new topic जो हमारे किसके अंदर आता है, GK with special reference to Jammu and Kashmir UT, ठीक है। उसके अंदर एक टॉपिक है, छोटा सा बहुत प्यारा सा टॉपिक है, that is J&K Reorganization Act 2019, ठीक है। ये उसका Part-1 है। इसमें हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को समझेंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको इसमें डिस्कस करने वाला हूँ, जो आपको काफ़ी सारे आपके जो अगर डाउट्स हैं वो आज सारे इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, लेट्स गो। सो गाइस हम स्टार्ट कर रहे हैं J&K Reorganization Act 2019। इसके अंदर ये जो रीऑर्गेनाइजेशन है किसी भी स्टेट का, ये कैसे करते हैं उसको जानने से पहले हम पहले समझेंगे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये कहाँ पे प्रोविजन लिखा गया है कि हम स्टेट को रीऑर्गेनाइज कर सकते हैं, ठीक है। सो गाइस जैसे कि आप जानते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट्स हैं, कितने पार्ट्स हैं टोटल? हमारे पार्ट्स हैं 25। उसी 25 पार्ट में हमारा जो फर्स्ट पार्ट है वो क्या कहता है, वो बात करता है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के बारे में बात करता है, यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, ठीक है। तो इसके अंदर जो आर्टिकल्स हैं वो कहाँ से कहाँ तक है आर्टिकल, जल्दी से बताएं।
तो इसके अंदर जो आर्टिकल हैं वो हमारे वन से लेके फोर तक आते हैं। सो गाइस जल्दी से मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ आर्टिकल्स के बारे में। हमारा जो फर्स्ट आर्टिकल है ये किसकी बात करता है? ये हमारी बात करता है, डिस्क्राइब करता है इंडिया, that is Bharat. ठीक है, नेक्स्ट जो है हमारा आर्टिकल सेकंड, ये किसकी बात करता है? ये admission of those states which are not part of India, मतलब उन स्टेट्स के बारे में बात करता है जो हमारे इंडिया का पार्ट नहीं है। फॉर एग्जांपल, जैसे आप जानते हैं हमारा चाइना के साथ, हमारा पाकिस्तान के साथ क्या रहता है, इशू रहता है, कन्फ्लिक्ट रहता है। चाइना के साथ तो आपने कई बार सुना है हमारा बॉर्डर इशू रहता रहता है। ठीक है, कल को हमें अगर गुस्सा आ जाता है तो हम लोग इंडिया वाले क्या करते हैं, पूरे चाइना को अपनी टेरिटरी के अंदर इन्वॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, ऐसा होगा तो नहीं, बट स्टिल मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। तो जो चाइना है उसे हम इंडिया के अंदर टेरिटरी के अंदर इन्वॉल्व कर देंगे, तो ये किस आर्टिकल के तहत किया जाता है? ये आर्टिकल टू के तहत किया जाता है, according to article two. Now article three के बारे में देखते हैं। आर्टिकल थ्री क्या कहता है? आर्टिकल थ्री हमें बताता है reorganisation of states which are already part of India. यहाँ पे क्या बात हो रही है कि हम रीऑर्गेनाइजेशन कर सकते हैं उन स्टेट्स का जो ऑलरेडी हमारे इंडिया का क्या है, पार्ट है, उनकी हम रीऑर्गेनाइजेशन कर सकते हैं। मतलब क्या हुआ, for example let's take an example, ये हमारी एक स्टेट है, ठीक है, ये ए स्टेट है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको चाहे तो हम इसी में से हम छोटे-छोटे स्टेट्स बना सकते हैं, नंबर ऑफ स्टेट्स बना सकते हैं, जितना मन करे हम उतना। हमने इसको वन और टू में कन्वर्ट कर दिया, आप चाहो तो आगे थ्री में भी कर सकते हो, इसके छोटे-छोटे पार्ट आप कर सकते हैं, इससे बाहर नहीं जाना, पर इसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। तो गाइस इसी तरह अब आप यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे देखें हमारी ये जे एंड के जो स्टेट थी पहले, अब इसको किस में कन्वर्ट कर दिया है, इसको अब टू यूटी में कन्वर्ट कर दिया। जैसे कि मैं आपको बताया था कि हम क्या कर सकते हैं, किसी भी स्टेट को नंबर ऑफ स्टेट में छोटे-छोटे पार्ट्स, स्टेट बोलो या यूटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमने क्या किया है, अपनी स्टेट को दो यूटी में कन्वर्ट कर दिया है। किसके अकॉर्डिंग किया था, किस आर्टिकल थ्री का यूज करके, जो हमारे Part-1 में था जैसे मैंने आपको बताया, उसका यूज करके हमने इसको दो यूटी में कन्वर्ट कर दिया है। वो दो यूटी कौन-कौन सी है आप सबको पता है। एक तो है हमारी जे एंड के यूटी, जिसे हम जम्मू एंड कश्मीर बोलते हैं, अनदर is Ladakh UT है, ठीक है। ये दोनों यूटी हमारी कहाँ से आई है, जम्मू एंड कश्मीर स्टेट जो थी वहाँ से तोड़ के हमने दो यूटी बना दी हैं। ओके, तो गाइज आप ये नोट्स खुद तैयार कर सकते हैं, मैं आपको ज़्यादा नहीं, जो जो मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूँ आप वो लिख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। आगे मैं आपको बताऊंगा कि रीऑर्गेनाइजेशन करने से क्या-क्या चेंजेस आई है हमारी यूटी के अंदर, ठीक है। तो आप नोट कर सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि रीऑर्गेनाइजेशन हम किस आर्टिकल के तहत करते हैं, तो आर्टिकल थ्री यूज होता है, ठीक है। टू और थ्री में कंफ्यूज नहीं होना, ये कहाँ कहाँ होता है मैंने आपको समझा दिया है, जिसको नहीं समझ आया तो वीडियो को रिवाइंड करके देख सकता है, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे।
जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, हमने क्या किया है, रिकॉन्स्टिट्यूट किया था अपने जे एंड के को, किसमें, दो यूटी के अंदर किया था। First is J and K and second is Ladakh. यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में लिखा है J and K with legislative assembly and Ladakh with no assembly. ये असेंबली क्या है इसको मैं पहले समझा के फिर मैं आपको आगे पॉइंट समझाता हूँ। तो आइए पहले हम इसी को समझ लेते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं पार्लियामेंट ऑफ इंडिया। मैं सबसे पहले पार्लियामेंट की बात करूंगा कि जो हमारे इंडिया में पार्लियामेंट है ये हम किसको कहते हैं। It is a group of president, Rajya Sabha and Lok Sabha. यहाँ पे जो हमारा प्रेसिडेंट है ये क्या होता है, ये हेड ऑफ कंट्री होता है, ठीक है, हमारी कंट्री का क्या है, हेड है। राज्यसभा को हम क्या बोलते हैं, अपर हाउस भी बोलते हैं, क्लियर। एंड लोकसभा को हम लोअर हाउस भी बोलते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर है, ठीक है। सो गाइज आप इसको कंपेयर कर सकते हैं, हमारे इसी मॉडल को हम क्या करते हैं हर एक स्टेट में भी देखते हैं इसी स्ट्रक्चर को। जैसे यहाँ पे आप पार्लियामेंट देख रहे हो, ये पार्लियामेंट किससे कंपेयर कर सकते हो, एक स्टेट लेजिस्लेचर से, ठीक है। प्रेसिडेंट है जो हमारा क्या होता है, हेड ऑफ कंट्री होता है। इसी तरह आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, गवर्नर देखने को मिलेगा, जो क्या होता है हमारा हेड ऑफ स्टेट होता है। क्लियर है यहाँ तक। Now next यहाँ पे आपको राज्यसभा को हम बोलते हैं स्टेट के अंदर लेजिस्लेटिव काउंसिल की तरह। इसी तरह से हम लोकसभा जो है इसको हम अपनी स्टेट में बोल सकते हैं एक लेजिस्लेटिव असेंबली। क्लियर है? आई ये मैं सिर्फ कंपेयर करा के आपको सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ एक सिंपल वे में, ताकि आपको ये अच्छे से समझ आ जाए। ये एक हल्की सी ट्रिक की तरह आपको याद कराने की कोशिश कर रहा हूँ। काफ़ी सारे बच्चे इसी स्ट्रक्चर में क्या रहते हैं, कंफ्यूज रहते हैं, उन्हें ये नहीं पता चलता कि लोकसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली वगैरह वगैरह क्या होती है। तो बस आपको एक ओवरव्यू देके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सो गाइस ये स्ट्रक्चर हमने देखा, ये हमारा स्टेट में फॉलो होता है। इसी तरह से हम देखेंगे हमारे यूटी में भी यही फॉलो होता है। कैसे? यूटी में भी सेम रहता है पैटर्न, बस गवर्नर की जगह हम वहाँ पे बोलते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर के नाम से बोलते हैं उसको। गवर्नर को क्या बोला जाता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर बोला जाता है। अगर मैं अपनी यूटी जम्मू एंड कश्मीर की बात करूं तो हमारे जम्मू एंड कश्मीर में क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है। गवर्नर नहीं बोलेंगे वहाँ पे, लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं। और वो कौन है इस टाइम पे आप सब जानते हैं, ये भी याद रखना है अपने, मनोज सिन्हा हमारे यहाँ पे करंट क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली होती है बट लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं होती। जैसे आप सब लोग जानते हैं हमारे यूटी जे एंड के में लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है, और ये J and K reorganisation act 2019 में सेक्शन 57 सब सेक्शन 1 में बताया गया है कि abolition of legislative council of UT Jammu and Kashmir, मतलब जम्मू एंड कश्मीर की लेजिस्लेटिव काउंसिल को क्या कर दिया, अबॉलिश कर दिया, ख़त्म कर दिया है। Now we are left with only legislative assembly. Clear है यहाँ तक? और अगर मैं लद्दाख की बात करूँ, लद्दाख यूटी की बात करूँ, तो लद्दाख यूटी में तो लेजिस्लेटिव असेंबली भी नहीं है, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही पोस्ट है, that is governor. और वो भी गवर्नर नहीं बोलेंगे हम उसको, लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं। यूटी में हम लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं। ये याद रखना है, काफ़ी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। सो गाइज ये सेक्शन से डरना नहीं है, ये मैं आपको आगे जैसे जैसे लेक्चर चलेगा हम आपको इसको प्रॉपरली इसको समझेंगे, सारे के सारे इंपॉर्टेंट जो सेक्शंस हैं, पार्ट्स हैं, उसको हम पढ़ेंगे वन बाय वन। नाउ मैं आपको बताता हूँ पार्लियामेंट की वर्किंग कैसे होती है। राज्यसभा और लोकसभा है, यहाँ पे क्या होता है, कोई भी हाउस बिल पास करता है, किसी भी हाउस के द्वारा क्या पास किया जाता है, एक बिल पास किया जाता है, ठीक है। आइदर ऑफ द हाउस वो इंट्रोड्यूस कर सकता है, चाहे वो बिल राज्यसभा इंट्रोड्यूस करे चाहे वो लोकसभा इंट्रोड्यूस करे। बस एक ही बिल है जो हमारा सिर्फ लोकसभा इंट्रोड्यूस करता है, that is money bill. Money bill की जो बात होती है वो हमेशा लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस होगा, वो राज्यसभा में सबसे पहले इंट्रोड्यूस नहीं हो सकता। क्लियर है। बाकी कोई भी बिल है, मनी बिल के अलावा कोई भी बिल है तो वो आइदर ऑफ द हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। क्लियर है। जैसे वो बिल आता है, चाहे वो राज्यसभा से आया है तो राज्यसभा में अगर पास हो जाता है तो वो कहाँ जाएगा, लोकसभा में जाएगा। अगर वो बिल लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया है, लोकसभा में पास होने के बाद वो कहाँ भेजा जाता है, राज्यसभा में भेजा जाता है। जब वो दोनों हाउस में उसको अप्रूवल मिल जाता है या हम बोलें कि वो पास हो जाता है, तो फाइनली हम वो उसको किसके पास भेज देते हैं, प्रेसिडेंट के पास भेज देते हैं, ताकि वो क्या करें, इस पे साइन करें एंड फाइनली ये बिल क्या बन जाए, एक एक्ट बन जाए। क्लियर है, ये सबको पता होगा फंक्शन कैसे होती है। तो अगर मैं आपको बात करूं J&K Reorganization Act जो 2019 हम पढ़ रहे हैं, जब ये बिल पास हुआ था राज्यसभा और लोकसभा में, अगर इस पे प्रेसिडेंट ने साइन नहीं किए थे, जब तक प्रेसिडेंट ने साइन नहीं किए थे तब तक हम इसको क्या बोल रहे थे, हम इसको एक बिल बोल रहे थे, जिसका नाम क्या था, J&K Reorganization Bill 2019। क्लियर है। अब हम आ जाते हैं अपनी पुरानी वाली स्लाइड पे। हमारी पुरानी स्लाइड में था कि हमने यहाँ पे हमने क्या देखा था, J&K और लद्दाख, जिसमें विद लेजिस्लेटिव असेंबली। अब आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि हमारे यूटी J&K में सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली है, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। क्लियर है। और लद्दाख में तो कुछ भी नहीं है, ना ही लेजिस्लेटिव असेंबली है, ना ही लेजिस्लेटिव काउंसिल है। आई होप क्लियर है। अब हम बात करते हैं इस एक्ट के बारे में। ये एक्ट जो है ये सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस किया था, ये याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पे बन सकता है। हमारे होम मिनिस्टर के द्वारा इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। क्लियर है। और होम मिनिस्टर कौन है हमारे, अमित शाह जी।
इसको जब इंट्रोड्यूस किया गया अमित शाह के द्वारा तो सबसे पहले किस हाउस में किया? अभी मैंने आपको हाउस के बारे में समझाया था, तो राज्यसभा में इंट्रोड्यूस किया गया था बाय अमित शाह के द्वारा। क्लियर है? कौन सी तारीख को किया गया था ये भी इंपॉर्टेंट है। 5 अगस्त 2019 को इसको इंट्रोड्यूस किया गया था राज्यसभा के अंदर। ये डेट इंपॉर्टेंट है गाइस, नोट कर लें इसको, एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो नाउ राज्यसभा में ये बिल पास हो चुका है, इंट्रोड्यूस किया गया 5 को और 5 को ये पास हो गया। देन इसको कहाँ पे भेजा जाता है? जस्ट एक हाउस से जब पास हो जाता है तो हम उसे दूसरे हाउस में भेजते हैं। नाउ अब इस बिल को आगे पास कर दिया है लोकसभा के अंदर, ठीक है, और लोकसभा से ये पास हो गया था 6 अगस्त 2019 को पास हो गया था। नेक्स्ट फिर जब दोनों हाउस में जब बिल पास हो जाता है देन उसको भेजा जाता है अप्रूवल के लिए। किसके अप्रूवल के लिए? प्रेसिडेंट के अप्रूवल के लिए। एंड राइट now हमारे प्रेसिडेंट कौन है? श्री रामनाथ कोविंद जी हमारे देश के प्रेसिडेंट हैं। अब इस बिल पे क्या होगा? प्रेसिडेंट के साइन होंगे। अप्रूवल का मतलब क्या है? साइन करेंगे प्रेसिडेंट साहब। तो ये साइन कब किए गए थे? इस ये डेट है 9 अगस्त 2019। तो गाइस आप देख रहे हैं 5 अगस्त को ये राज्यसभा में आया, उसके बाद 6 अगस्त को ये लोकसभा से भी पास हो गया एंड 9 अगस्त को ये इस पे, इस बिल पे प्रेसिडेंट के भी साइन लग गए। तो 5 तारीख और 6 तारीख, इसमें हम क्या बोल रहे थे, 5-6 तारीख तक ये क्या था? ये एक बिल था। जैसे ही 9 तारीख को सिग्नेचर मिल गए प्रेसिडेंट साहब के, तो ये क्या बन गया? एक एक्ट बन गया। क्लियर है गाइस? और ये एक्ट इफेक्टिवली कब पास हुआ, कब से इसको लागू किया गया? 31 अक्टूबर 2019। This date is very important. इसी डेट के बाद हम बोल रहे थे कि J and K state state नहीं है, अब से ये एक यूटी है। क्लियर है गाइस? आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर होगा। नाउ मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नाउ अब हम देखेंगे कि बिल जो हमारा पास हुआ था राज्यसभा में वो 5 अगस्त 2019 को पास हो गया था बाय सिंपल मेजॉरिटी। इस पॉइंट को याद रखेंगे, सिंपल मेजॉरिटी से ये पास हुआ था। और सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है? ऐसे हमारी मेजॉरिटी और भी होती है, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी और भी काफ़ी मेजॉरिटी होती है, बट हमें याद रखना है सिंपल मेजॉरिटी से ये बिल पास हुआ था इन राज्यसभा। तो सिंपल मेजॉरिटी क्या होती है? More than 50% member present and voting. इसका क्या मतलब हुआ कि उस दिन जितने भी मेंबर प्रेजेंट हैं हमारे और उन्होंने जो वोटिंग की है वो 50% से ज़्यादा होनी चाहिए, तब जाके हम बोलेंगे कि वो बिल क्या हो गया है, पास हो गया है। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ले लेता हूँ कि उस दिन 100 मेंबर हमारे प्रेजेंट थे। ठीक है गाइज, तो 100 मेंबर में 50% से ज़्यादा वोटिंग होनी चाहिए तभी ये बिल पास होगा। तो उसके लिए कितने वोट हमें चाहिए? जैसे ही हमें 51 वोट मिल जाएंगे तो ये बिल क्या हो जाएगा, पास कर दिया जाएगा। इसको हम बोलेंगे बिल पास हो चुका है। नाउ तो आप देखेंगे यहाँ पे तो फेवर में जो हमें वोट मिले थे उस दिन 125 मेंबर ने फेवर में थे एंड इसके अगेंस्ट में 61 मेंबर थे। ठीक है, आप चाहो तो इसको याद कर सकते हैं। जैसे ही आप वीडियो को बार बार प्रैक्टिस करेंगे, इनको लिख लोगे एक बार, तो एक दो बार इसे नज़र मारोगे तो ऑटोमेटिकली आपको ये याद होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, नाउ लोकसभा में ये बिल पास हुआ था 6 अगस्त 2019 में और इसको भी सिंपल मेजॉरिटी से ही पास किया गया। और यहाँ पे फेवर में कितने थे, 370 मेंबर फेवर में थे इसके एंड अगेंस्ट में 70 मेंबर थे। एंड फाइनली 9 अगस्त को इस पे हमारे प्रेसिडेंट ने क्या कर दिए, सिग्नेचर कर दिए। और जैसे ही ये सिग्नेचर हुए तो ये क्या बन गया, ये एक एक्ट बन गया। I hope ये सारा आपको क्लियर हो गया होगा। नाउ इसके री J&K Reorganization Act 2019 के मेन फीचर्स क्या हैं इसके बारे में हम जानेंगे। इसके साथ हमारे क्या चेंजेस आई हैं हमारे यूटी के अंदर, क्या चेंजेस आई हैं उसको देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखेंगे हमारा जो एक आर्टिकल था, आप सब जानते होंगे आर्टिकल 370, ये क्या कर दिया गया है, रिवोक कर दिया गया है। एक ये आर्टिकल हमें हमारी स्टेट को क्या देता था, एक स्पेशल स्टेटस देता था। ठीक है, अब इसके रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के बाद इसको हटा दिया गया है। क्लियर है? ये क्वेश्चन आपको बैकग्राउंड में जाके पूछ सकता है कि ये आर्टिकल जो है ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से पार्ट के अंदर रखा गया था। आपको पता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कितने पार्ट्स हैं, टोटल 25 पार्ट्स हैं और उसी के अंदर ये 21 पार्ट में रखा गया था आर्टिकल 370 को। और ये आया कब था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसको लाया कब गया था, हमें इसको लाए थे 17 अक्टूबर 1949 में इसको लाए थे। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ आप देख सकते हैं, इस डेट को ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आया था और पार्ट 21 में इसको रखा गया था। इसी के बाद हमारा प्रेसिडेंशियल ऑर्डर 1954 जो था, जिसके अंदर हमें क्या मिला था, इसी के साथ हमें मिला था आर्टिकल 35 ए। ठीक है, इसके अंदर क्या होता था कि कोई भी बाहर J&K के बाहर वाला आदमी हमारे स्टेट में आके J&K state में कुछ भी प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकता था। But after this reorganisation act 2019 इसको भी क्या कर दिया गया है, अबॉलिश कर दिया गया है। इसको भी अबॉलिश कर दिया गया और आर्टिकल 370 को भी क्या कर दिया, अबॉलिश कर दिया है। क्लियर है? तो these are the some features. और भी मेन इसमें क्या हुआ था आपको पता है, हमारे यहाँ पे पहले क्या होता था J&K state के अंदर, रणबीर पीनल कोड होता था। ठीक है, आरपीसी होता था। अब ये चेंज होके हमारा क्या हो गया है, आईपीसी, जिसको हम क्या बोलते हैं, इंडियन पीनल कोड बोलते हैं। नेक्स्ट क्या था हमारे यहाँ पे J&K में क्या थी, J&K CrPC थी, सीआरपीसी। अब इसको भी चेंज करके हमारे यहाँ पे सेंट्रल सीआरपीसी हो गई है, इसको भी याद रखेंगे। सो गाइस नेक्स्ट पॉइंट आप याद रखेंगे, इसके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। जो हमारा 2005 हिंदू सक्सेशन एक्ट था, जो क्या कहता था, जो अब वो एप्लीकेबल हो गया हमारे यूटी जे एंड के अंदर। पहले ये हमारे जे एंड के में एप्लीकेबल नहीं था, now it is applicable in our J and K UT के अंदर ये क्या है, एप्लीकेबल होता है। जिसके अंदर क्या होता है, ये एक्ट हमें बताता है कि women have equal right in property. पहले आपको पता है जैसे वुमेन को इक्वल राइट नहीं मिलते थे, अब वुमेन को क्या मिलेंगे, इक्वल राइट्स मिलेंगे। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पॉइंट क्या है, आपको पता है जो 10% कोटा है ई डब्ल्यू एस के अंदर, वो भी हमारे रिजर्वेशन में अब मिलेगा जे एंड के में। तो ये गाइस सारे क्या हैं, कुछ फीचर्स हैं। नाउ आगे हम देखेंगे कि इस एक्ट के अंदर क्या-क्या है। ठीक है, इस एक्ट के अंदर सेक्शंस दी गई हैं, टोटल सेक्शंस कितनी हैं, दैट इज़ 103 सेक्शंस हैं। पार्ट्स के अगर हम बारे में बात करें तो 14 पार्ट्स में है, और स्केड्यूल की बात करें तो 5 स्केड्यूल्स हमें इसमें मिलेंगे इस एक्ट के अंदर। कौन सा एक्ट है, J and K reorganisation act के अंदर। तो इन सबको हमने रटना नहीं है, वन बाय वन हम जो इसमें इंपॉर्टेंट है हम उसको यहाँ पे देखेंगे, और जैसे जैसे हम इसे रिवाइज करते जाएंगे, इसके ऊपर एमसीक्यू करेंगे, तो आप देखेंगे कि हमें काफ़ी सारी चीज़ें इसमें से याद हो चुकी होंगी। जो इंपॉर्टेंट है वो तो हम यहाँ पे याद कराएंगे, यहाँ पे आपको पूरी एक्सप्लेनेशन देंगे उसके बारे में, और आपको 100% याद भी करवाएंगे। तो इन्हीं को हम आगे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, आप इसको दोबारा से देख सकते हैं। अगर कोई डाउट रह चुका है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारे टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप में को भी ज्वाइन करके आप वहाँ पे भी हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आपकी सारी क्वेरीज सॉल्व की जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई बच्चा नया है, फर्स्ट टाइम इस चैनल को देख रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले and don't forget to hit the bell icon also, ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। ठीक है गाइस, तो इस वीडियो को यहीं पे क्लोज करते हैं। Thank you, bye bye.